हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आई होप आप अच्छे होंगे। आज मैं जो टॉपिक बताने जा रहा हूँ, मैं बताने जा रहा हूँ लाभ एंड हानि के बारे में, जो बट्टा जो हमें छूट जाती है उसके बारे में बता रहा हूँ मैं आपको टॉपिक। नोट में इसमें दिया है कि अंकित मूल्य वह होता है जो वस्तु पर लिखा होता है। सपोज कि एमआरपी जो लिखी होती है उसको हम अंकित मूल्य डिफाइन करते हैं। बट्टा या छूट, जो भी हमें दुकानदार छूट परसेंटेज छूट परसेंट दे जाए, पाँच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, वो हमेशा इस एम आर पी पे दी जाती है। जैसे कुछ फॉर्मूले हैं जो हम याद करने लायक, जैसे कि लाभ, हमको लाभ प्रतिशत पूछा है तो लाभ जैसे कि सौ रुपये की वस्तु को हम डेढ़ सौ रुपये में बेचें तो कितना लाभ हुआ, पचास का। अब वह पचास न पूछकर उसका लाभ परसेंट पूछ लिया तो पचास सी पी को हम डिनोट करते हैं क्रय मूल्य से, लाभ बटे क्रय मूल्य इंटू सौ, लाभ परसेंट आ गया। इसी प्रकार हानि, जितने की हानि भी, हानि को ऊपर लिखो, क्रय मूल्य हमेशा बट्टे में आता, इंटू में सौ। अगर क्रय मूल्य पूछ लिया जाता है तो सौ बट्टे सौ प्लस माइनस लाभ या हानि, अगर लाभ हो तो लाभ परसेंट, अगर हानि हो तो हानि परसेंट इंटू एस पी, जो कि हमको ये सेलिंग प्राइस होता है। ओके, अगर विक्रय मूल्य पूछ लिया है तो इसका इन्वर्स कर दो, ऊपर चला जाएगा सौ प्लस लाभ परसेंट या हानि परसेंट और नीचे बट्टे में सौ हो जाएगा इंटू क्रय मूल्य। अगर आपको अकेले लाभ परसेंट हानि परसेंट निकालनी है तो हमेशा याद रखना कि क्रय मूल्य हमेशा बट्टे में आएगा, ये हमेशा याद रखना है, क्रय मूल्य हमेशा बट्टे में आएगा। ओके, हम अब क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक से स्टार्ट करते हैं हम, और क्वेश्चन नंबर आपको मैं इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन बताऊंगा मैं आपको। क्वेश्चन नंबर एक में दिया हुआ है कि राकेश ने बारह सौ रुपये में एक टीवी बेचकर दो सौ रुपये का लाभ कमाया, तो उसका लाभ परसेंट पूछा है। तो लाभ प्रतिशत आपको फॉर्मूला याद होगा कि लाभ अपॉन क्रय मूल्य, लाभ अपॉन क्रय मूल्य इंटू सौ। तो यहाँ पे लाभ कितने का कमाया उसने, दो सौ का। जब वस्तु बारह सौ में बेची, अर्थात अर्थात कि दो सौ का लाभ कमाया है तो बारह सौ में बेची तो बचे कितने, हज़ार, हज़ार पर दो सौ का लाभ तभी तो बारह सौ होगा, इंटू सौ, दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से एक जीरो, बचा कितना, बीस परसेंट। बीस परसेंट का उसने लाभ कमाया, इसका आंसर बीस परसेंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है कि एक व्यक्ति चार सौ पचास रुपये में एक मेज़ खरीदता है और उस पर तीस रुपये का परिवहन व्यय करता है, मतलब कि वो तीस रुपये का खर्चा भी कर देता है इस पर। यदि वह मेज़ छः सौ रुपये में बेचता है तो उसका लाभ परसेंट याद कीजिए। तो अपन को पता है कि लाभ परसेंट का फॉर्मूला होता है लाभ अपॉन क्रय मूल्य इंटू सौ। ओके, उसने चार सौ पचास रुपये में एक मेज़ खरीदा, अर्थात कि चार सौ पचास तो एक हो गया, तथा तीस रुपये का परिवहन चार्ज, परिवहन चार्ज उसका लगा है, प्लस तीस ऐड कर दिए, टोटल कितने हो गए चार सौ अस्सी उसने टोटल रुपये खर्च कर लिए मेज़ पर। अब वह छः सौ में बेचता है, तथा चार सौ पचास से वह छः सौ में सेल करता है, जबकि ये उसका सीपी है, तो अंतर कितने का है इनका एक सौ बीस का, अर्थात वह एक सौ बीस रुपये अधिक में बेचता है, जबकि हमको अधिक में न पूछकर लाभ प्रतिशत पूछ लिया, तो लाभ परसेंट बराबर एक सौ बीस अधिक रुपये, क्रय मूल्य कितना है चार सौ अस्सी इंटू सौ, एक जीरो से जीरो, बारह चौको अड़तालीस, बारह दा एक सौ बीस, दो पाँच और
पाँच दो से पाँच गया, पाँच और पाँच, पाँच इंटू पाँच बराबर पच्चीस परसेंट उस व्यक्ति को लाभ होगा, लाभ परसेंट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम।
यदि सोलह वस्तुओं का विक्रय मूल्य बीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हो तो विक्रेता को लाभ हानि जो भी हुआ वह ज्ञात करना है। यहाँ पे दिया हुआ है कि विक्रय मूल्य दिया हुआ है, मतलब कि एस पी बराबर दे रखा है सोलह और सी पी बराबर दे रखा है कि बीस। अपन को पता है कि सी पी बटे एस पी, ये वैल्यू सी पी की बीस दे रखी है और एस पी कितनी है सोलह, वह सोलह बीस से सोलह कितने का अंतर चार का है, कितने पर सोलह पर इंटू सौ, चार चौक सोलह, पच्चीस चौक सौ, पच्चीस परसेंट का उसे लाभ हुआ है। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगले क्वेश्चन में देखते हैं, इसमें दिया हुआ है कि यदि आठ वस्तुओं का क्रय मूल्य सीपी नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य एसपी के बराबर हो तो विक्रेता को कितना प्रतिशत लाभ या हानि हुआ। अपन को यह नहीं पूछा कि लाभ हुआ है या हानि, इसमें दोनों पूछे, अपन को ये डिफाइन नहीं कर सकते कि लाभ हो गया या नहीं। क्वेश्चन को ज्ञात करने के बाद पता चलेगा। अपन को पता है कि इसमें कितना दिया हुआ है, सीपी कितना दिया हुआ है, सीपी दिया हुआ है इतना आठ और एसपी कितना दिया हुआ है नौ। ओके, अर्थात सीपी आठ, जब आठ वस्तुओं का क्रय मूल्य के बराबर नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर होता है, मतलब कि कन्फर्म लाभ होगा, लाभ परसेंट होगा, ये तो कन्फर्म हो गया। अब कितने पर होगा, वो होगा एक का अंतर है और है कितने पर, नौ पर इंटू सौ, एक ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट लाभ परसेंट होगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगले क्वेश्चन में दिया है कि यदि ग्यारह वस्तुओं का क्रय मूल्य दस वस्तुओं यानी ग्यारह वस्तुओं का क्रय मूल्य ये है अपन का सीपी दिया हुआ है ग्यारह, और दस वस्तुओं का विक्रय मूल्य ये दस दिया हुआ है, ये दिया हुआ है एस पी, विक्रय मूल्य के बराबर हो तो कितने प्रतिशत लाभ या हानि होगी। अपन ये, ये तो कन्फर्म है कि अगर ग्यारह इसमें सीपी है और दस एस पी है तो लाभ परसेंट होगा, ये तो कन्फर्म हो गया। अब लास्ट में कि, कितने पर होगा, दस से ग्यारह का अंतर एक पर, कितने पर है दस पर, इंटू सौ बराबर दस परसेंट का उसे लाभ होगा। अगले क्वेश्चन में दे रखा कि छत्तीस संतरे बेचने पर एक फल वाले को चार संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, तो हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो हानि प्रतिशत बराबर माना माना कि एक संतरे का क्रय विक्रय मूल्य सॉरी विक्रय मूल्य एक रुपया है, तो छत्तीस का कितना हुआ, छत्तीस रुपया, और चार संतरों के बराबर हो गया, प्लस चार ये और हो गया, टोटल कितना हो गया चालीस। और निकालना कितने पर, चार संतरों पर निकालना है, बट्टे चालीस इंटू सौ, जीरो से जीरो, चार से चार बराबर दस परसेंट का हानि हुआ उसे। अगला अगले क्वेश्चन में दिया है कि एक दुकानदार को बारह कॉपियाँ बेचने पर चार कॉपियों के विक्रय मूल्य एसपी के बराबर लाभ होता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं।
आपकी बार लाभ दिया हुआ है, लाभ होता है तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो हमको पता है कि लाभ प्रतिशत इक्वल लाभ बटे सी पी इंटू सौ। तो लाभ कितना हुआ है, बारह से चार का अंतर कितना है, आठ का, और टोटल कितना है बारह और चार, बारह कॉपियाँ, बारह कॉपियाँ इधर और चार कॉपियाँ उधर होगी, तो कितने होगी टोटल सोलह इंटू सौ, दो पचास परसेंट का उसे लाभ हुआ है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ में दिया हुआ है कि एक दुकानदार कुछ संतरे छः रुपये में पाँच की दर से तो खरीदता है, अर्थात सीपी, ओके, तथा पाँच रुपये में छः की दर से बेच देता है, बेचने का सेलिंग प्राइस एसपी, तो पूरे व्यवसाय में उसका लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात करो। ओके, तो हम क्या करते हैं कि क्रय मूल्य लिखते हैं उसका पहले। क्रय मूल्य कितना है, छः पर पाँच संख्या, ये तो हो गया संख्या में और ये हो गया मूल्य पर, जबकि उसका विक्रय मूल्य कितना है, पाँच पर छः। अब हम इन संख्या को बराबर करते हैं तो इसको तो छः से इंटू कर दो और इसको पाँच से इंटू कर दो, तो ये कितना हो गया, छः छः छत्तीस, छत्तीस तो होगा उसका क्रय और छः पंजो तीस, तीस हो गया उसका सेलिंग प्राइस, सॉरी पच्चीस, पच्चीस हो गया उसका सेलिंग प्राइस, क्योंकि पाँच है, पाँच पच्चीस और ये इक्वल वैसे हो जाएंगे, छः पंजो तीस और पाँच एक तीस, तो ये इक्वल होंगे तो इसको बराबर कर सकते हैं। तो छत्तीस से पच्चीस का अंतर कितने का अंतर है, ग्यारह का, कितने पर है क्रय मूल्य, छत्तीस पर, इंटू सौ, कितना आ रहा है, तीस सही पाँच बट्टे नौ परसेंट इसका आंसर आएगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में देखते हैं कि एक फल विक्रेता अपने फलों के क्रय मूल्य पर बेचता है, ओके, परंतु एक किलोग्राम, एक किलोग्राम बाट के स्थान पर आठ सौ किलोग्राम बाट का इस्तेमाल करता है, मतलब कि दो सौ किलोग्राम, दो सौ ग्राम वह बेईमानी कर चुका है, प्रयोग करता है, तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। अर्थात एक ग्राम का प्रयोग किया है उसने, अर्थात एक रुपया और हज़ार ग्राम, फिर कितने हो गए, हज़ार रुपये, जबकि वह आठ सौ ग्राम प्रयोग करता है, अर्थात आठ सौ ग्राम, तो आठ सौ पर हज़ार, कितने का हुआ अंतर, दो सौ का, कितने पर, आठ सौ पर, इंटू सौ, दो जीरो से दो जीरो, और ये कट गया पच्चीस परसेंट इसका आंसर है। पच्चीस परसेंट उसको लाभ हुआ है उसकी बेईमानी के कारण। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर दस में देखते हैं, एक दुकानदार अपने माल क्रय मूल्य से बीस रुपये मूल्य अधिक अंकित करता है तथा उसके बाद पाँच परसेंट व दस परसेंट की दो क्रमिक छूट देता है, उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। माना कि उसका पहले, पहले उसका सीपी था वह सौ था, बाद में उसे बीस परसेंट बढ़ा दिया, प्लस बीस परसेंट, तो उसका कितना होगा, एक सौ बीस परसेंट हो गया। अब एक सौ बीस परसेंट पर छूट दे रहा है, कितने की दे रहा है, पाँच की, तो सौ में से पाँच गया, कितने बता, पिचानवे बटे सौ। दूसरी छूट दे रहा है दस की, सौ माइनस दस इक्वल नब्बे, नब्बे बटे सौ, कितना आ रहा है, इसको इंटू करो इसके से, इसको इंटू करने पर ये आ रहा है एक सौ दो पॉइंट छः रुपये, जबकि पहले कितने कितने था उसके पास, उसके पास पहले थे सीपी शुरुआत में तो अब कितने आ रहे एक सौ दो पॉइंट छः, मतलब कि दो पॉइंट छः परसेंट का उसे लाभ हुआ है। दो छूट देकर भी उसे दो पॉइंट छः परसेंट का लाभ होता है, क्योंकि उसने शुरुआत में क्रय मूल्य से बीस परसेंट मूल्य अधिक अंकित कर दिया था, उसके एम आर पी एक सौ बीस रुपये कर दी थी सौ रुपये से, तब उसको दो पॉइंट छः परसेंट का लाभ हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह में दिया है कि एक व्यापारी अपने सामान पर क्रय मूल्य से बीस परसेंट अधिक मूल्य अंकित करता है, अर्थात पिछले जैसे क्वेश्चन है, और इस पर दस परसेंट की छूट देता है। अब की बार उसने एक बटा दिया है ओनली, पिछली बार उसने क्रमिक दो बटे दिए थे लगातार, अब की बार बटा एक दिया, अर्थात प्रारंभ में प्रारंभ में हम उसका क्रय मूल्य मानते हैं सौ रुपये, उसने बीस परसेंट अधिक किया मतलब एक सौ बीस रुपये हो गया। अब एक सौ बीस रुपये पर उसने छूट कितनी दी, दस परसेंट। एक सौ बीस पर उसने छूट दी दस, सौ में से दस गया नब्बे बट्टे सौ, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, बारह का एक सौ आठ, एक सौ आठ रुपया। शुरुआत में कितना था उसके पास, सौ था, अब कितना है एक सौ आठ। कितने का है डिफरेंट, आठ परसेंट, मतलब कि आठ रुपया या आठ परसेंट। ओके, आठ परसेंट उसको लाभ होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, लास्ट क्वेश्चन बता रहा हूँ मैं। एक वस्तु को सैंतीस सौ पचास रुपये में बेचने पर एक दुकानदार को पच्चीस परसेंट का लाभ होता है। तथा सैंतीस सौ पचास रुपये में बेचने पर उसको पच्चीस परसेंट का लाभ होता है। यदि वह उसे तीन सौ रुपये अधिक में बेचा गया तो दुकानदार का लाभ परसेंट ज्ञात कीजिए। ओके, क्वेश्चन में क्या क्या दिया हुआ है आपको लिखना है। पहले हम इसका क्रय मूल्य निकालते हैं। क्रय मूल्य हमको नहीं दिया है, ये तो सेलिंग प्राइस दिया है इसने, तो क्रय मूल्य हम निकालते हैं। कितने पर है, सैंतीस सौ पचास इसका सेलिंग प्राइस दिया हुआ है, ऊपर सौ नीचे सौ प्लस कितने का लाभ है एक सौ पच्चीस, तो डायरेक्ट लिखता हूँ मैं एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस। इसको हल करने पर कितना आ रहा है, तीन हज़ार रुपये। ओके, अब नया विक्रय मूल्य, नया विक्रय मूल्य सैंतीस सौ पचास तो प्रारंभ में था उसके पास ये, प्लस तीन सौ रुपये वह अधिक में बेचता है, तीन सौ रुपये ये हो गए, कितने हो गए टोटल, टोटल हो गए चार हज़ार पचास रुपये, चार हज़ार पचास रुपये में बेचेगा वो। तो नया लाभ कितना हुआ उसके पास, नया लाभ कितने का है, चार हज़ार पचास माइनस तीन हज़ार, ये उसका क्रय मूल्य है। अर्थात हम जब एस सेलिंग प्राइस में सीपी निकालेंगे तभी तो हम क्या हमारे पास लाभ आएगा। तो कितने का आ रहा है, एक हज़ार पचास रुपये का। अब एक हज़ार पचास रुपये कितने में निकालते हैं हमको पता है, हमने सूत्र में लिखा था। यहाँ पे कितने है कि एक हज़ार पचास कितने पर है, तीन हज़ार इंटू सौ, दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से एक जीरो, ये कितना आ रहा है पैंतीस परसेंट, पैंतीस परसेंट का उसे लाभ प्राप्त हुआ है। अगले एपिसोड में मैं इसी चैप्टर से बेहतरीन क्वेश्चन लेकर आऊँगा आपके लिए।